हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है Classification of Angles. आज हम सीखने वाले हैं कि एंगल्स कितने प्रकार के होते हैं। सबसे पहले देखो भाई, हमारा Acute angle है। अब Acute angle क्या होता है? अगर हम Acute angle की बात करेंगे तो हम कह सकते हैं एन एंगल, पहले हम डेफिनेशन देखते हैं, an angles whose measure, whose measure greater than zero, zero and less than 90, less than 90 degree is called acute angle. क्या बोल रहा है भाई? An angle whose measure greater than zero and less than 90 is called acute angle. Acute angle होता है हमारा जीरो से तो बड़ा होता है, या आप कह सकते हो जीरो और 90 के बीच, जीरो से बड़ा 90 से छोटा, जीरो से लेके 90 के बीच जितने भी एंगल बनेंगे हमारे सारे क्या होंगे? Acute angle होंगे। भाई Acute angle क्या होता है यहाँ आप समझो, ये हमारा, ठीक है, ये हमारा क्या 180 का, यहाँ से हम एक सीधी लाइन खेलते परपेंडिकुलर तो 90 का बन जाता, तो ये हमारा 90 का एंगल बन गया। किस-, कितने का बन गया? 90 का। अब इससे इनके बीच जितने भी एंगल बनेंगे 90 नहीं, 90 से छोटा, और ये जीरो से, यहाँ से जीरो से हम शुरू करेंगे, ये पूरा 180 है यहाँ तक, तो जीरो से बड़ा और 180 से 90 से छोटा, इनके बीच जितने भी एंगल बनेंगे हमारे वो सारे हमारे क्या होंगे? Acute angle. भाई इनसे बीच क्या बनेंगे? 1 बनेगा, 2 बनेगा, 3 4 5 6 10 15 20 30 और 89 तक जितने भी एंगल बनेंगे वो सारे हमारे क्या होंगे? Acute angle होंगे। आप समझ गए? Acute angle का मतलब जीरो से बड़ा और 90 से छोटा, that is called acute angle. Okay, अब हमारा आता Right angle. तो हमारा Right angle, an angle whose measure, whose measure is 90 degree. भाई जो एग्जैक्टली 90 डिग्री होगा वो हमारा Right angle है। ये हमारा Right angle भाई, ये जो हमारा होता ये क्या होता है? Right angle होता है भाई, ये हमारा Right angle है। ओके, आपको समझना होगा कि भाई जब भी हमारे ये, ये सीधी लाइन होती तो ये हमारे क्या होती? 180 की होती। यहाँ से यहाँ तक पूरी जो लाइन होती, यहाँ से जीरो से गिनो आप 180 तक यहाँ हो जाता, तो ये हमारी 180 डिग्री की होती। जैसे हम इसमें एक परपेंडिकुलर बीच में बिल्कुल डिवाइड करते इस लाइन को तो 90 इधर 90 इधर। अगर हम नीचे ले जाएंगे तो भाई यहाँ 90 बनेगा, यहाँ 90 बनेगा, ये 90 बनेगा, ये 90 बनेगा, और तभी हम कहते हैं कि पूरा एक सर्कल जो होता है पूरा ये हमारा कितने का होता है? Complete angle होता है 360 का, 90 90 90 90, ये सीधा एक Straight angle 180 का होता है। तो 90 डिग्री का एंगल क्या होता है? बिल्कुल ये हमारा होता है, that is called right angle. Right angle में एग्जैक्टली 90 डिग्री। ओके, अब हमारा आता है Obtuse angle. Obtuse angle क्या होता है भाई? An angle whose measure, whose measure greater than 90, greater than 90 degree and less than 180, less than 180 degree is called obtuse angle. अब आप समझो भाई, हमने बोला ये सीधी लाइन हमारी क्या होती है, 180 डिग्री की होती है ये सीधी लाइन। यहाँ पे हमने एक परपेंडिकुलर खींचा सीधा तो ये 90 का हो गया। अब 90 और 0, यहाँ से 0 है, ये 90 आ गया, तो इनके बीच जो एंगल बनेगा वो Acute angle बनेगा। भाई ये 90 और 180 के बीच देखो, ये तो 0 था ना, 0 से शुरू किया हमने 90 तक गए, 90 और 0 के बीच तो जो बना वो Acute angle बना। फिर एग्जैक्टली 90 तक गए तो Right angle बन गए। अब 90 से लेके 180 के बीच जो एंगल बनेगा वो Obtuse angle बनेगा। वो क्या बनेगा? Obtuse angle बनेगा। ओके, वो हमारा Obtuse angle बनेगा, इसको हम कहते हैं Obtuse angle. मतलब 90 से बड़ा 180 से छोटा, उसको हम कहते हैं Obtuse angle. 90 और 180 से बीच में जो बनता है, ओके, इसको हम क्या कहते हैं? Obtuse angle. आपको सिंपली देखना है 90 और 180 के बीच जो भी एंगल बनेगा वो सारे हमारे Obtuse angles होंगे। ओके, अब Straight angle आ गए भाई। अब Straight angle क्या होता है? An angle whose measure, whose measure 180 degree. भाई हमारा जो सीधी एक लाइन होती है ये, ये 180 डिग्री होती है, यहाँ से जीरो से शुरू होता है, जीरो से शुरू होता है और 180 तक, तो ये हमारे क्या होता है? Straight angle हो। स्ट्रेट क्यों कहेंगे? सीधी लाइन है, इसको हम Straight angle कहते हैं। ओके, तो रिफ्लेक्स क्या होता है भाई? तो Reflex angle होता है एन एंगल, ये हमारा क्या है? Reflex angle. An angle whose measure, whose measure greater than 180। देखो हम 180 तक पहुंच गए थे, Straight angle कितना होता है? 180, greater than 180 and less than 360, less than 360 degree. भाई देखो एक स्ट्रेट लाइन है, ये हमने 90 का खींचा, ये तो होगा 90, इन दोनों के बीच का एंगल, इन 90 और 0 के बीच, ये 0 है, ये 90 है यहाँ पे, ओके, ये 90 है, इनके बीच जो एंगल बनता है वो क्या होता है? Acute angle होता है। 90 और 180, ये 180 है यहाँ पे, ठीक है, इनके बीच जो एंगल बनता है वो Obtuse angle बनता है। कौन सा बनता है? Obtuse angle बनता है। फिर हमारे यहाँ पे 180 बन जाते हैं सीधा।
अब यहाँ से लेके और Complete angle, Complete angle मतलब पूरा ये, पूरा ये गोला, यहाँ इन दोनों के बीच 180 से लेके 360 के बीच जो एंगल बनेगा वो हमारा Reflex angle होगा। क्या होगा? Reflex angle. 180 से बड़ा, देखो 180 और 360 के बीच जो भी एंगल बनेगा वो हमारा Reflex angle होगा। ओके, कौन सा एंगल होगा वो? वो हमारा होगा Reflex angle. ओके, अब हमारा है Complete angle. भाई Complete angle क्या होगा? अब देखो ना, कंप्लीट हो गया तो कंप्लीट का मतलब पूरा एक गोला बन गया। इस गोले के अंदर हमारे सारे एंगल बनते हैं, ये गोला बन गया, इसका मतलब ये Complete angle बना है, और ये हमारा होता है 360 डिग्री का। जब भी पूरा एक गोला बन जाता है उसको हम कहते हैं complete angle, that is called 360 degree. Okay, तो हम कह सकते हैं an angle whose measure, whose measure 360 degree is called complete angle. जिस जो हमारा पूरा 360 डिग्री का होगा ये गोला, ये कितने का होगा हमारा? 360 डिग्री का। अब इसमें देखो एक लाइन खींचो, ये 180 के, इसमें ये खींचो तो 90 इधर होगा 90, इन दोनों के बीच हमारे एक्यूट बन रहे, इन दोनों के बीच ऑब्ट्यूज बन रहे। ओके, ये 180 के बन गए पूरा, और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा क्या बन रहा है? Reflex angle बन रहा। और जब पूरा गोला मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा? 360 डिग्री का होगा। तो एक अगर हम और देखें तो एक zero angle भी होता, zero angle ये जो यहाँ से स्टार्ट हो रहा। ओके, तो हम कह सकते हैं zero angle, an angle, an angle whose measure, whose measure is zero, जो भाई जीरो डिग्री को, who measure is zero degree, वो हमारा क्या होगा? zero angle होगा। आप समझ गए आप भाई, आपको क्या करना है कि आपने ये देखा, ये हमारा 180 ऊपर होता, ये हमारा 180 ऊपर होता और नीचे 180, एक गोला पूरा बन रहा, ये हमारा क्या होगा? 360। अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो 90, इनके बीच एक्यूट, इन दोनों के बीच ऑब्ट्यूज, और यहाँ पूरा रिफ्लेक्स, और यहाँ पूछने 360 पूरा गोला बन जाने पे क्या हो जाएगा? वो एक Complete angle हो जाएगा। और जहाँ से स्टार्ट होता है वो zero angle होता है। ओके, तो इस ढंग से हम एंगल्स को क्या कर सकते हैं? डिवाइड कर सकते हैं, क्लासिफिकेशन कर सकते हैं अलग-अलग उस पार्ट्स में। ओके।